ज़मीन में ज़िंदगी की सी हरकत हो रही है। अवधेश प्रीत जी की कहानी Hamjameen यूँ समाप्त होती है। कहानी का क्लोजिंग लाइन कुछ यूँ है, ज़मीन में ज़िंदगी की सी हरकत हो रही है। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। दो मुर्दों के वार्तालाप से शुरू और ख़त्म होती कहानी। कब्र में पड़े दो मुर्दे। जीवन की सच्चाई, भारत की सच्चाई इस कहानी में नए आकार गढ़ती है। वैसे Hamjameen कहानी अवधेश प्रीत जी का Hamjameen नाम के ही कहानी संग्रह में संकलित एक कहानी है, जो उनका तीसरा कहानी संग्रह है। कहानी में चर्चा का विषय सांप्रदायिकता है, जो भारतीय समाज की एक सच्चाई है। दरअसल किसी भी देश की संस्कृति, उसकी कल्चर उस देश के समाज की विशिष्ट पहचान होती है। भारत में 1930s में जो सांप्रदायिकता का दौर शुरू हुआ था, वह झूठ, हिंसा और घृणा पर आधारित था और यह हालात स्वाधीनता के बाद भी बनी रही। 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या, 1992 में बाबरी मस्जिद का ध्वंस, इन सभी घटनाओं ने सांप्रदायिकता के स्वरूप एवं विचार को बदल कर रख दिया और हमारे देश में धीरे-धीरे एक ऐसा समाज निर्मित होने लगा जहां मनुष्य ने सांप्रदायिक कारणों से एक अलग प्रकार की जिंदगी व्यतीत करना शुरू किया। दरअसल इन्हीं मुद्दों पर इन्हीं मुद्दों पर समकालीन लेखकों ने लिखा और हिंदी कहानी में सांप्रदायिक हिंसा को कथा का हिस्सा बनाने के बहाने कहानीकारों ने पाठकों को उस सामाजिक एवं वैचारिक सत्य का एहसास कराया है जिसे जिसे हम अक्सर स्वीकारना ही नहीं चाहते। ये कहानी भी ऐसी ही एक कहानी है। दो मुर्दों का वार्तालाप है पूरी कहानी। और सच तो यह है कि इन मुर्दों के वार्तालाप के माध्यम से कहानीकार मुर्दा बने हम जैसे लोगों को जिंदा करना चाहते हैं। इस प्रकार की कहानियाँ पाठक के अंदर उस गहरे विवेक को जागृत करती है जो हमें यह सबक देता है कि किस तरह संकीर्ण सांप्रदायिक राजनीति के कारण हमने मनुष्यता के इतिहास को कलंकित किया है। तो चलते हैं सीधे कहानी की ओर। कहानी का आस्वादन करने से पहले आपको इमेजिन करना है, कल्पना करना है कि ज़मीन में पास-पास दफनाए गए दो मुर्दों की यह आपस में बातचीत है। ओके।
पहला मुर्दा पूछता है, तू सोता क्यों नहीं, नींद नहीं आ रही क्या? और उसकी आवाज़ में जब ये पूछता है कि तू सोता क्यों नहीं, उसकी आवाज़ में खीज थी और बेचैनी थी। तो दूसरा मुर्दा जो पास के ही कब्र में लेटा है वो बोलता है, हाँ नींद नहीं आ रही, हर कोशिश करके देख ली। उसने कहा, देखो मुझे नींद नहीं आ रही, मैंने पूरी कोशिश कर ली। प्रत्युत्तर में उभरे स्वर की लाचारी छुपी न रह सकी। जो प्रत्युत्तर में जो रिस्पॉन्ड करता है दूसरा मुर्दा, प्रश्न का उत्तर देता है, उसके स्वर में जो लाचारी है वो छिपी नहीं रही, क्योंकि वो सोने की कोशिश कर रहा था लेकिन नींद नहीं आ रही थी। और पास वाले कब्र में जो मुर्दा है वो यह सेंस कर लेता है कि उसका बगल वाला जो मुर्दा है सो नहीं पा रहा है। क्या बात है, बहुत दुखी लग रहा है तू। पहली आवाज़ में एकाएक सहानुभूति की तरलता आ गई थी। देखो मुर्दा है लेकिन उसके मन में सहानुभूति जागृत होती है अपने पास वाले मुर्दे के प्रति। वो काफ़ी सहानुभूतिपूर्वक पूछता है, उसके आवाज़ में ही वो तरलता है, सॉफ्टनेस है, मतलब कि उसके मन में एक सिंपैथी जगती है पास वाले मुर्दे के प्रति। तो वो पूछता है, क्या बात है, बहुत दुखी लग रहा है तू। दुख अपनी जगह है, नींद का ना आना अपनी जगह, दोनों का एक दूसरे से रिश्ता हो ही कोई ज़रूरी नहीं। तब दूसरा मुर्दा क्या कहता है कि दुख अपनी जगह है, नींद का ना आना दूसरी बात है, दोनों का कोई कनेक्शन हो हमेशा ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन हम अक्सर सोचते हैं ना कि जो दुखी है वो सो नहीं पाएगा, उसे नींद नहीं आएगी। लेकिन ये दूसरा मुर्दा कहता है कि दोनों का, यानी कि दुख का और नींद ना आने का एक दूसरे से रिश्ता हो ये कोई ज़रूरी बात नहीं है। दूसरी आवाज़ संजीदा थी, काफ़ी मैच्योर टाइप एक वॉइस था, शायद लंबी उम्र का अनुभव बोल रहा था, शायद वो थोड़ा फिलोसफिकल हो रहा था दूसरा मुर्दा, क्योंकि शायद बड़े उम्र का हो, उसे जीवन का अनुभव ज़्यादा हो, तो वो कुछ मैच्योर्ड रूप से उत्तर देता है। कहता तो तू ठीक है, लेकिन बहुत देर से गौर कर रहा हूँ, तू खासा बेचैन है, रहा नहीं गया सो पूछ लिया। देखो पास वाले कब्र में लेटा है जो मुर्दा, वो ये सेंस कर लेता है कि उसके बगल वाला मुर्दा काफ़ी बेचैन है, वो खासा बेचैन है, इसलिए सोचा कि पूछ लिया जाए, क्योंकि आपस में जब बात कर लेते हैं तो दुख थोड़ा हल्का हो जाता है, दिल का बोझ थोड़ा कम हो जाता है।
अच्छा किया, दूसरे ने उसका हौसला बढ़ाया। इसी तरह शायद बेचैनी कुछ कम हो, बोलने बतियाने से जी हल्का होता है। अब देखिए दूसरा मुर्दा भी इस बात से सहमत होता है कि हाँ तूने अच्छा किया, क्योंकि क्या होता है इससे हौसला बढ़ जाता है। जब आप अपने दुख को दूसरों से बांटते हैं, जब बोलते बतियाते हैं तो दुख थोड़ा कम हो जाता है, बेचैनी कम हो जाती है, स्वाभाविक सी बात है। पहले को विश्वास हो आया कि दूसरा ज़रूर उम्र दराज है। अनुमान लगाने की कोशिश की, साठ साल, हाँ इसी के आसपास होगा। अब देखिए पहला वाला मुर्दा समझ जाता है कि ये जो दूसरा मुर्दा है, देख तो नहीं पा रहे हैं, दोनों दो कब्र में लेटे हुए हैं, दफनाए हुए मुर्दे हैं, लेकिन बातचीत से उसे लगता है कि ये थोड़ा एल्डरली पर्सन होगा, थोड़ा बूढ़ा आदमी होगा। यह ख्याल आते ही उसे संतोष हुआ कि चलो एक उम्र जी ली उस शख्स ने। अब ये ख्याल आते ही पहले वाले मुर्दे को इस बात में संतोष हुआ कि चलो बूढ़ा आदमी है तो उसने अपनी उम्र जी ली है, उसके बाद उसकी मृत्यु हुई है। उसे चुप जानकर दूसरे ने टोका, क्या हुआ, खामोश क्यों हो? अब दूसरा मुर्दा जब पाता है कि पहला वाला एकदम चुप है तो वो पूछ बैठता है, क्या हुआ, तुम क्यों चुप हो गए, खामोश क्यों हो? नहीं कुछ खास नहीं, बस तेरे ही बारे में सोचने लगा था, पहले ने हड़बड़ी में सफाई दी। अब देखो पहला मुर्दा बोलता है नहीं मैं थोड़ी देर चुप था क्योंकि मैं सोच रहा था, वो भी तुम्हारे बारे में सोच रहा था। मेरे बारे में क्या सोच रहा था मेरे बारे में? दूसरे के स्वर में उत्सुकता थी। अरे मेरे बारे में सोच रहा था, क्या सोच रहा था? तो ये दूसरे वाले मुर्दे के मन में एक्साइटमेंट होता है, जानने की उत्सुकता होती है कि तू आखिर मेरे बारे में क्या सोच रहा था। यही कि तेरी उम्र कितनी होगी, तू कितने साल का है। उत्तर के साथ साथ पहले ने जिज्ञासा भी जाहिर कर दी। अब पहला वाला क्या सोच रहा था कि दूसरा वाला मुर्दा का एज कितना होगा, कितने साल का होगा। दोनों की मृत्यु हो गई है, दोनों दफनाए गए हैं। अब पहले वाले मुर्दे को ये जानने की जिज्ञासा होती है कि जो पास पड़ा जो डेड बॉडी है वो कितने साल का है, कितने उम्र का है। क्या फ़र्क पड़ता है, उम्र तीस की हो या साठ की। दूसरे के स्वर में सूफियाना अंदाज था। अब दूसरा मुर्दा जो है हमेशा जब बात करता था थोड़ा फिलोसफिकल होकर कहता था, थोड़ा दार्शनिक भाव से कहता है कि क्या फ़र्क पड़ता है, अब तो दोनों मृत्यु हो गई है, अब मैं तीस साल का हूँ या साठ साल का, सब एक जैसा ही है। क्यों क्यों नहीं फ़र्क पड़ता? साठ वाले ने तीस वाले से ज़्यादा ज़माना देखा होता है, उसने ज़िंदगी के ज़्यादा लुत्फ़ लिए होते हैं। पहले ने ज़ोरदार दलील दी।
अब पहला वाला मुर्दा कहता है, भाई फ़र्क तो है, जो साठ साल का है वो तीस साल वाले मुर्दे से ज़्यादा जीवन देख चुका है, वो ज़िंदगी के ज़्यादा आनंद ले चुका होता है वो, मतलब कि साठ साल तक वो जिंदा रहा है भाई, तो डिफरेंस तो है। तीस साल का एक जवान मरता है और और साठ साल का एक आदमी मरता है, दोनों में काफ़ी फ़र्क होता है। नहीं, साठ वाले ने ज़िंदगी के ज़्यादा दुख झेले होते हैं, ज़्यादा जिम्मेदारियां ढोई होती हैं, दूसरे ने असहमति जताई। अब दूसरा मुर्दा कहता है, नहीं नहीं नहीं, ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति साठ साल तक जिए तो उसका मतलब ये नहीं है कि उसने ज़्यादा सुख झेले हों, तो ज़रूरी नहीं है कि उसने ज़्यादा सुख के दिन देखे हों। ऐसे भी हो सकता है कि साठ वाले ने ज़िंदगी के ज़्यादा दुख झेले हों। तो मेरा अनुमान सही है, पहले ने बात बदल दी। क्या? यही कि तेरी उम्र साठ साल है। तो पहला वाला मुर्दा यह अनुमान लगाता है कि दूसरा वाला जो मुर्दा है वो साठ साल का होगा। उसकी बातचीत के लहजे से, उसकी जो मैच्योरिटी लेवल है, उसके दार्शनिक भाव से बात करने का जो तरीका है, उससे पहले वाले मुर्दे ने अनुमान लगाया कि हो सकता है वो साठ साल का व्यक्ति हो। हाँ, तेरा अंदाज़ा सही है, मैं साठ साल का हूँ, और तू, तेरी उम्र कितनी है? दूसरे ने बगैर माथा पच्ची के सीधा सवाल किया। अब दूसरा मुर्दा ये एक्सेप्ट करता है कि हाँ भाई, मैं साठ साल का हूँ, I am sixty years old, okay. अब तुम्हारी उम्र क्या है? मेरी उम्र तू बता कितनी होगी? पहली ने चुहल की। अब पहला वाला मुर्दा अपनी उम्र ठीक ठीक से क्लियरली बताता नहीं है, बदले में प्रश्न करता है कि तू ही अनुमान लगा कि मैं कितने साल का होऊंगा। मैं इस मामले में अनाड़ी हूँ, हिसाब किताब से कभी वास्ता नहीं रहा। दूसरे ने साफ गोई से अपनी कमज़ोरी बता दी। अब दूसरा मुर्दा कहता है, भाई मैं ये पसल वसल नहीं जानता कि तुम्हारी उम्र कितनी है, ये सब तो मैं मैं हिसाब किताब में इस मामले में बहुत ही पीछे हूँ, एकदम अनाड़ी हूँ। फिर इतनी लंबी ज़िंदगी तूने जी कैसे ली? पहले ने हैरानी से पूछा। तो इस पर पहला मुर्दा काफ़ी हैरान होकर पूछता है, अगर तू इस मामले में अनाड़ी है, यानी कि हिसाब किताब लगाने में तू पीछे है, तो तूने साठ साल की ज़िंदगी कैसे गुजार ली इस दुनिया में? क्योंकि इस दुनिया में तो सभी हिसाब किताब से ही चलता है, प्रॉपर प्लानिंग से ही ज़िंदगी चलता है, तो साठ साल की ज़िंदगी तूने बिना हिसाब किताब के कैसे बिता ली? इतनी लंबी ज़िंदगी तूने जी कैसे ली? पहले ने हैरानी से पूछा।
कोई ज़रूरी नहीं कि जो जिया वो ज़िंदगी ही थी। दूसरा हिसाबी किताबी न सही, खासा अनुभवी जान पड़ रहा था। अब दूसरा मुर्दा कहता है कि भाई मैंने साठ साल की ज़िंदगी जी ली, इसका ये मतलब नहीं कि वो भी कोई ज़िंदगी थी, बस मैंने जी लिया। तो बातों बातों में पता चलता है कि हमें पता चलता है पाठकों को कि जो दूसरा मुर्दा है वो अपने जीवन से ज़्यादा कुछ सेटिस्फाइड नहीं था, बस साठ साल की उम्र तक जी लिया, जीने को तो जी लिया, लेकिन कोई ख़ास खुशी उसे अपनी ज़िंदगी से शायद नहीं मिली। उसके वार्तालाप से, उसके डायलॉग से यूँ ही लगता है। तो अब दुखी क्यों है तू? अब तो वैसी ज़िंदगी से छुट्टी पा चुका है, पहले ने टोका। अब पहला वाला मुर्दा भी छोड़ने वाला नहीं, वो कहता है तो चलो तुमने साठ साल की ज़िंदगी कोई ख़ास ज़िंदगी नहीं जी, तुम सुखी नहीं थे, तो अब दुखी क्यों है भाई? अब तो तू मर गया है। अब ज़िंदगी से तुझे कोई अगर खासी खुशी नहीं मिली तो अब अब भाई मौत से तो खुश हो जा। पहले ने टोका, अब क्यों नहीं नींद आ रही, चैन से सो क्यों नहीं जाता? अब देखो भाई तुम अब मर गए हो, अब तो कम से कम चैन से सो जाओ, तुझे नींद क्यों नहीं आ रही? मेरी छोड़, दूसरे ने झिड़की दी, तू क्यों नहीं सो जाता, खामखा क्यों हलकान हुआ जा रहा है? अब दूसरा मुर्दा कहता है मेरी बात तो छोड़ भाई, तू क्यों नहीं सो पा रहा, तू खामखा बिना मतलब के क्यों परेशान हो रहा है? क्यों, मैं क्यों ना हलकान हूँ? पहला तुनक पड़ा, मैं अपनी मौत मरा होता तो कोई बात होती, यहाँ इस तंग जगह में सोने की तकलीफ तो ना होती। अब पहला वाला मुर्दा कहता है भाई मैं डिस्टर्ब्ड हूँ, मैं फ्रस्ट्रेटेड हूँ, क्योंकि मेरा फ्रस्ट्रेटेड होना भी अपनी जगह ठीक है, क्योंकि मैं अपनी मौत नहीं मरा। अगर मैं अपनी मौत मरता तो इस तंग जगह में सोने की तकलीफ न होती मुझे। अपनी मौत मरा होता तो क्या तू सीधे जन्नत चला गया होता? दूसरे के स्वर में व्यंग्य था। अब देखो दूसरा मुर्दा कहता है भाई ये भी अच्छा आदमी है, अगर तू अपनी मौत मरा होता, मृत्यु तो सब एक जैसी ही है भाई, तू अपनी मौत मरा होता तो क्या तू सीधे जन्नत चला गया होता, सीधा स्वर्ग गया होता? पहले ने बुरा नहीं माना, बल्कि अपनी रौ में बोल पड़ा, वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन इतना तय है कि इस कब्र में ना पड़ा होता। अब पहला मुर्दा कहता है भाई ये मैं नहीं जानता कि मैं अगर अपनी मौत मरता तो मैं सीधे स्वर्ग जाता या कहाँ जाता, लेकिन मैं इतना जानता हूँ कि इस कब्र में मैं नहीं पड़ा होता। तो तो कहाँ होता? दूसरे के स्वर में संशय का पुट था। अब दूसरा मुर्दा पूछता है अच्छा तो तू कहाँ पड़ा होता?
जला दिया गया होता, पहले ने दो टूक उत्तर दिया। अब पहला वाला मुर्दा कहता है, अगर मैं अपनी मौत मरा होता तो मुझे जला दिया गया होता, मेरे मुर्दे को जला दिया गया होता, दफनाया नहीं गया होता। अचानक एक गहरी चुप्पी तिर आई, एकदम से जैसे सब कुछ ठहर गया हो। यह अंतराल लंबा हो इससे पहले ही दूसरे की मध्यम आवाज़ आई, तो तो तू हिंदू है? अब देखिए दूसरा मुर्दा, दो व्यक्ति मरे हुए हैं, एक कहता है कि अगर मैं अपनी मौत मरता तो मुझे दफनाया नहीं जाता, ओके, मेरा दाह संस्कार हिंदू संस्कारों के अनुसार किया जाता। अब दूसरा मुर्दा अब समझता है कि अच्छा ये मुसलमान नहीं है, ये हिंदू है। हाँ, और तू? पहले ने संशय में सवाल दागा। मैं तो मुसलमान हूँ, दूसरे ने जवाब दिया। अब देखो ये धर्म जो आदमी ने बनाया है, मानव जब जन्म लेता है तो मानव के रूप में ही जन्म लेता है। हम किसी को हिंदू बना डालते हैं, किसी को क्रिश्चियन, किसी को मुस्लिम, किसी को पारसी, किसी को कुछ बना देते हैं। अब मृत्यु के बाद भी देखो ये मुर्दा दोनों मर गए हैं, दोनों का इस अब ज़िंदगी से कोई वास्ता नहीं है, दोनों मर गए हैं, दोनों की मृत्यु हो गई है, लेकिन अब भी वो हिंदू मुसलमान से चिपके हुए हैं। तो वो एक पहला वाला कहता है कि वो हिंदू है, हिंदू धर्म के अनुसार अगर उसका दाह संस्कार किया जाता तो इस तरह इस तंग जगह में उसे पड़ा नहीं रहना होता। फिर तो तू सही जगह आ पहुंचा है, पहले ने संतोष जताया। अब देखिए दूसरा वाला कहता है कि वो मुसलमान है, तो पहला वाला कहता है मुर्दा कि तो फिर तो तू ठीक सही जगह पर आया है, भाई तू मुसलमान है तो मुसलमानों की मृत्यु के बाद क्या किया जाता है, उन्हें दफना दिया जाता है, तो तू तो सही जगह आ पहुंचा है। नहीं, मैं अपनी मौत मरा होता तो इससे बेहतर जगह मिली होती, दूसरे ने पहले की आश्वस्ति को निरस्त कर दिया। अब दूसरा मुर्दा जो मुसलमान है वो कहता है नहीं, मैं अगर अपनी मौत मरता तो इससे बेहतर जगह मिली होती, मुझे दफनाया ही जाता, मुझे कब्र में ही लिटाया जाता, लेकिन थोड़ा स्पेशियस होता, इतना तंग नहीं होता। क्यों, इस जगह में क्या खराबी है? पहले ने सशंक पूछा। पहले वाले ने पूछा क्यों, इस जगह में क्या खराबी है? वही जो तुझे लगता है, इतनी तंग जगह कि न पाँव ठीक से फैला सको न करवट तक बदल सको। दूसरे की आवाज़ में गहरी पीड़ा उतर आई थी। अब देखिए दूसरा मुर्दा कहता है कि इतनी तंग जगह है कि पाँव भी ठीक से नहीं फैला सकते, करवट भी नहीं बदल सकते। अब देखिए ये कहानी हमें सोचने के लिए मजबूर करती है कि दफनाने के बाद भी डेड बॉडीज़ के ऐसे फीलिंग्स होते होंगे। जब कब्र ख़रीदा जाता है तो जो कॉफ़िन जो ख़रीदा जाता है जिसमें डेड बॉडी रखा जाता है तो उसका साइज़ के बारे में भी ध्यान देना चाहिए कि डेड बॉडीज़ को भी करवट बदलने की इच्छा होती है कभी। तो तेरी नींद न आने की वजह भी वही है? पहला पुष्टि चाहता था। हाँ, पूरी देह अकड़ गई है, जख्म में रिसा खून जमकर अलग से चुनचुना रहा है। दूसरा बुरी तरह अजीज आ गया था। तेरा जख्म कहाँ है? मेरा मतलब किस जगह पर? पहले ने हमदर्दी से पूछा। अब मुर्दा के मन में भी हमदर्दी जगती है, सिंपति उत्पन्न होती है। वो पूछता है दूसरे मुर्दे से कि तेरा जख्म कहाँ है, तुझे कहाँ चोट पहुँची है? सीने पर बुरी तरह छलनी हो गया है। दूसरे के स्वर में आह थी। अब मुझे कहाँ चोट लगी है भला? मेरे सीने पर, मतलब कि मेरे दिल में चोट लगी है। श, पहले ने अफसोस जताया, वाकई बहुत तकलीफ हुई होगी। वो तो है, दूसरे ने गमज़दा लहजे में पूछा, लेकिन तू यहाँ कैसे आ फंसा? अब देखिए दूसरा मुर्दा पूछता है, चलो मेरी बात छोड़ो, तू कैसे पहुँचा यहाँ? चूतियों के चक्कर में। पहले के स्वर में ज़बरदस्त गुस्सा था। साले सरकारी कानकून जो ना करें। अब देखिए गाली देता है वो पहला वाला मुर्दा, काफ़ी गुस्सा होता है। वो वो कैसे इस कब्र में पहुँचा, उस बात पर उस बात के पूछे जाने पर वो इतना गुस्सा होता है कि वो गाली देता है। ठीक कहता है तू, सबके सब खाना पूरी करते हैं। दूसरे ने हामी भरी, मेरे साथ भी यही हुआ। अच्छा तेरे साथ क्या हुआ? पहले ने उत्सुकता जताई। अब पहला वाला मुर्दा ये जानना चाहता है कि दूसरे वाले की ज़िंदगी में एक्चुअली क्या हुआ। वही सरकारी कारकुन रात के अंधेरे में ढेरों लाशें लेकर आए और बित्ता बित्ता भर गड्ढे में दफना गए। गोया थोड़ा ज़्यादा ज़मीन खोदने में सालों की जान जा रही हो। दूसरे की आवाज़ में उज़्र था। अब देखिए यही हुआ, सरकारी जो अफसर हैं, नौकर हैं सरकारी, वो क्या है, अंधेरे में ढेरों लाशें लेकर आए, क्योंकि ये जब कम्युनल राइट्स होता है, जब सांप्रदायिक दंगे होते हैं तो काफ़ी मारकाट होती है, माहौल एकदम गर्म होता है, तो लाशें यहाँ वहाँ पड़ी होती है, खून पड़ा होता है। तो ये रात को क्या होता है, तो शाम ढलते ढलते लाशों को जैसे तैसे सरकारी नौकर लोरी में डालकर एक जगह ले आते हैं और बहुत सारे गड्ढे खोदते हैं, जल्दी जल्दी में खोदते हैं, छोटे छोटे गड्ढे खोदते हैं और उसमें दफना देते हैं।
अक्ल के अंधे कभी नहीं सुधरेंगे। पहला कहीं ज़्यादा तीखा हो आया था। लाशें दफा करने के चक्कर में हिंदू मुसलमान कुछ नहीं सूझता। अब पहला वाला मुर्दा काफ़ी गुस्सा होता है, काफ़ी आक्रोश भरे स्वर में कहता है कि भाई लाशें दफा करने के चक्कर में ये जो सरकारी नौकर हैं वो ये नहीं देखते कि कौन हिंदू है कौन मुसलमान। लगता है तू इसी गलतफहमी का शिकार हुआ, दूसरे ने हमदर्दी जताई। अब दूसरा मुर्दा जो मुसलमान था वो कहता है शायद तू गलतफहमी के कारण मारा गया। हाँ, मैं सुलेमान सेठ की गद्दी पर काम करता था, दंगाइयों ने वहाँ आग लगा दी, सब के सब जिंदा जल गए। अब ये जो पहला मुर्दा है वो हिंदू था, लेकिन वो काम करता था मुसलमान सुलेमान सेठ के यहाँ। तो क्या हुआ, जब दंगा हुआ तो दंगाइयों ने सुलेमान सेठ के पूरे मकान को, पूरे तो सुलेमान सेठ के पूरे कारोबार पर आग लगा दी, सबके सब जिंदा जल गए। पहले की दहशत भरी आवाज़ में दिल दहलता मंजर नुमाया हो आया था। तो पहला वाला जो मुर्दा है वो जब ये कह रहा था तो उसका दिल एकदम भर आया, क्योंकि वो हिंदू था, उसके अपने भाइयों ने उसे मारा क्योंकि गलतफहमी हुई, वो मुसलमान के यहाँ काम करता था। तो उसी के हिंदू भाइयों को लगा कि ये भी मुसलमान होगा, क्योंकि सुलेमान सेठ के यहाँ काम करने वाले सभी मुसलमान ही होंगे, ऐसा अनुमान लगाया गया। अब इसमें इसे काफ़ी दुख होता है पहले वाले मुर्दे को कि हिंदुओं ने ही मुझे मार डाला गलतफहमी के कारण। देर रात तक हमारी लाश सींचती रही, फिर सरकारी कारकुन आए और लाशें लोरी में भरकर आनन फानन यहाँ दफना गए। अब मृत्यु भी हुई अपने ही भाइयों के हाथों से, अपने ही धर्म के लोगों के हाथों से, और ऊपर से शव संस्कार भी हिंदू रीति रिवाज के अनुसार नहीं हुआ। अब आत्मा को भी भला कैसे मुक्ति मिलेगी? दफना दिया गया, क्योंकि सरकारी नौकरों को भी लगा कि ये सभी मुसलमान ही मारे गए हैं, सुलेमान सेठ के यहाँ काम करने वाले सभी मुसलमान ही हैं, तो सभी के लाशों को लेकर दफना दिया। सोचा होगा मुसलमान की गद्दी पर सारे कारिंदे मुसलमान ही होंगे। दूसरे ने बेसाख्ता तंग लहजे में तबसरा किया, गोया हिंदू मुसलमान की रोजी मुसलमान, अक्ल के अंधे को कौन समझाए, सुलेमान सेठ तो गया, अब कौन देगा मेरे घर वालों को रोटी। पहले के स्वर में गजब की बेबसी थी। पहला वाला मुर्दा कहता है सुलेमान सेठ गया, मैं भी गया, अब मेरे घर वालों को भला कौन रोटी देगा। एक बारगी दूसरे ने कोई प्रतिक्रिया नहीं व्यक्त की। दोनों के बीच चुप्पी सनसनाती रही। आखिरकार पहले ने ही पहल की, क्या हुआ, तू चुप क्यों हो गया? अब दोनों चुप हो गए। दोनों इस बात से काफ़ी दुखी हुए, जो कुछ उनकी ज़िंदगी में हुआ सांप्रदायिक दंगे के कारण हुआ, मार काट हुई, गलतफहमी में मारा गया पहला वाला, तो दोनों चुप रहे।
क्या हुआ, तू चुप क्यों हो गया? आखिरकार पहले ने ही पहल की। पहला वाला मुर्दा फिर पूछता है, तू चुप क्यों हो गया? नहीं, बस तेरे ही बारे में सोचने लगा था, दूसरे ने सफाई दी। दूसरा मुर्दा कहता है, जो मुसलमान है, वो कहता है, मैं तेरे बारे में सोच रहा था। मेरे बारे में? मेरे बारे में क्या सोचने लगा तू? यही कि तेरे घर में कौन-कौन होगा। दूसरे ने इसरार सा किया, कौन-कौन था तेरे घर में? मैं यही सोच रहा था कि तेरे घर में कौन-कौन होगा। बीवी, दो बच्चे, पहला पाँच साल का, दूसरा तीन साल का। पहला हुलस कर बोला। अब पहला वाला जो मुर्दा है काफ़ी दुखी होकर खींच कर बोलता है, अरे मेरे घर में बीबी, दो बच्चे, पहला वाला बच्चा छोटा है पाँच साल का और दूसरा उससे भी छोटा तीन साल का। तो तू जवान लगता है, कितनी उम्र है तेरी? दूसरे ने अफसोस भरे लहजे में पूछा। अब देखो, पहले वाले मुर्दे की उम्र कितनी है यहाँ बताया नहीं गया था। दूसरा वाला मुर्दा मुसलमान है, साठ साल का है, लेकिन पहले वाले ने अभी तक अपना उम्र नहीं बताया। तो अब पता चला कि वो करीब तीस साल का नौजवान था। इश, दूसरा जज्बाती हो आया था, सचमुच तेरे साथ बहुत ज़्यादती हुई है। अब दूसरे वाले मुर्दे को काफ़ी दुख होता है, अरे ये तो केवल तीस साल का है, तीस साल मतलब इसकी ज़िंदगी तो अभी शुरू ही हुई है, छोटे-छोटे बच्चे हैं, तो उसे काफ़ी दुख होता है। ऊपर से गलतफहमी के कारण मारा गया। क्यों? तू अभी कह रहा था उम्र तीस साल की हो या साठ साल की, क्या फ़र्क पड़ता है? पहले ने पलटवार किया। अब पहला वाला मुर्दा वो थोड़ा तर्क करता है हमेशा। वो कहता है कि तू ही तो कह रहा था कि तीस साल का हो या साठ साल का, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यूं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, दूसरे ने दलील दी, लेकिन तेरे मामले में बात दूसरी है। वो कहता है कि यूं तो वैसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तेरे मामले में बात दूसरी है। क्या मतलब? मतलब ये कि तेरे पीछे तेरे बीवी बच्चों को कौन पालेगा? दूसरे के स्वर में गहरी चिंता थी। अब देखो, तेरे जाने के बाद तेरे बीवी बच्चों को कौन पालेगा? वे ही पालेंगे जिन्होंने पलीता लगाया है। पहला चिढ़ा सा जान पड़ रहा था। अब पहला मुर्दा काफ़ी गुस्सा होता है जब उसे अपने बीवी बच्चों के बारे में याद आती है तो उस वो काफ़ी क्रोधित होता है, वो काफ़ी इरिटेटेड हो जाता है, चिढ़ कर कहता है कि वे ही पालेंगे जिन्होंने पलीता लगाया है। पलीता लगाना यानी कि जिन्होंने ये बवेड़ा शुरू किया है, ये झगड़ा जिसने शुरू किया है, वो ही पालेंगे मेरे बीवी बच्चों को। मुझे तो नहीं लगता। दूसरे का अनुभवजन्य स्वर दो टूक था। अब दूसरा मुर्दा कहता है, मुझे तो नहीं लगता कि वो तेरे बीवी बच्चों को सहारा देंगे, कि उनको लगे कि च-, कि कहीं उन्हें लगे कि अरे ये तो हमने अपने ही भाई को मार दिया गलतफहमी में, तो ऐसे में शायद उनको पश्चाताप हो और वो ही इसके बीवी बच्चों को पालेंगे, ऐसा तो नहीं होगा शायद। दूसरा मुर्दा कहता है, उस वो साठ साल का था तो उससे ज़िंदगी का अनुभव ज़्यादा था, तो वो कहता है मुझे तो नहीं लगता, तो मेरे बच्चे एक दिन उन्हें ही पलीता लगा देंगे, तिल मिलाया हुआ था। अगर वो मेरे बच्चों को नहीं पालेंगे तो मेरे बच्चे बड़े होकर उन्हीं का पलीता लगा देंगे। अब ये सिलसिला जारी रहेगा। कम्युनल राइट्स अथवा सांप्रदायिक दंगों का यही एक है, जख्म सालों साल नहीं भरता। किसी के घर में कोई मारा जाता है तो पूरी ज़िंदगी वो हमें याद रहता है, ज़ख्म रहता है। और ये जो वैर भाव है, जो दुश्मनी का भाव है दूसरे मज़हब के लोगों के प्रति, वो कभी जाता नहीं। तभी इंडिपेंडेंस के पहले भारत में जो सांप्रदायिक भेदभाव शुरू हुआ, दंगे शुरू हुए, वो अब तक घिसा चला आ रहा है। इंडिपेंडेंस के इतने साल बाद भी ये कम्युनलिज्म, सांप्रदायिक दंगे, इतने ये जो सांप्रदायिक भेदभाव है लोगों के मन से जाता ही नहीं। दूसरे ने कुछ नहीं कहा। एक बार फिर सन्नाटा छा गया। पहला थोड़ी देर तक इंतज़ार करता रहा, लेकिन दूसरे की ओर से कोई प्रतिक्रिया न होती देख उससे रहा नहीं गया। बोला, क्या हुआ, तू चुप क्यों हो गया? अब दूसरा जो चुप था, दूसरा मुर्दा कुछ बोल नहीं रहा था, तो पहला वाला पूछता है, क्या हुआ, तू चुप क्यों हो गया? कुछ खास नहीं, दिल का जख्म हरा हो गया था, इसलिए बोलने में दिक्कत हो रही है। दूसरे की आवाज़ में वाकई दर्द था। अब दूसरा वाला मुर्दा अपनी ज़िंदगी के बारे में शायद सोचने लगा और उसके जख्म हरे होने लगे, तो उसे दिक्कत होने लगी, काफ़ी दुख होने लगा। सालों ने बड़ी बेरहमी से तुझे मारा ना, पहला उत्तेजित हो आया था। अब पहला पूछता है, सालों ने तुझे बहुत बेरहमी से मारा? दूसरे ने संजीदा स्वर में जवाब की जगह कहा, कातिल रहम दिल भी होते हैं क्या? तो दूसरा मुर्दा कहता है, भाई जो कातिल है, जो दूसरों को मारने वाला होता है, उनके उनका दिल ही कहाँ होता है, वो रहम दिल तो कभी होते ही नहीं। किसने मारा तुझे? पहले ने उत्सुकता से पूछा। कातिलों ने, दूसरे ने छोटा सा जवाब दिया। भाई कातिलों ने मारा, और कौन मारेगा मुझे? आखिर वे थे कौन? हिंदू? पहले ने जोर देकर पूछा। अब देखो, दूसरा तो मुसलमान है, पहला हिंदू है। तो पहला कहता है कि तुझे किसने मारा? हिंदुओं ने मारा। मुसलमान मुसलमान को क्यों मारेगा? भाई कातिल तो सिर्फ कातिल ही होता है। दूसरे ने फलसफा दिया। अब दूसरा कहता है, भाई मुसलमान अपने ही भाई को क्यों मारेगा? ये जो मारने वाले होते हैं ना, उनका कोई धर्म मज़हब नहीं होता, वे तो बस कातिल होते हैं। तू तो बड़ी बड़ी बातें करता है, पहले ने चुटकी ली। लेकिन लेकिन तू मरा कैसे? पहले के स्वर में गहरी जिज्ञासा थी। अब पहला वाला जानना चाहता है, क्योंकि पहला वाला जो हिंदू था उसने अपनी कहानी कही। वो एक मुसलमान के यहाँ काम करता था और गलतफहमी के कारण वो मारा गया। अब वो जानना चाहता था कि ये जो दूसरा मुसलमान है वो कैसे मारा गया। छोड़ भी, कब से खाली मनहूस बातें ही किए जा रहा है। मौत, मातम, मैयत के अलावा तेरे पास और कोई बात नहीं क्या? दूसरे ने पहले के सवाल को चालाकी से दरकिनार कर दिया। अब दूसरा जो मुर्दा है वो भी तंग आ गया ये मौत के बारे में सुनकर, मातम, मैयत के बारे में सुनकर। काफ़ी डार्क सीन है। सभी आ, मौत के बारे में बात करते करते इतने नेगेटिव फीलिंग्स आ गए मुर्दे में। दूसरा वाला मुर्दा कहता है अब छोड़ भी, बहुत हो गया मौत के बारे में, मातम के बारे में, मैयत के बारे में बात करके। कब से इन मनहूस बातों को हम किए जा रहे हैं। चलो विषय को हटा देते हैं, टॉपिक चेंज कर लेते हैं। मुर्दे मौत नहीं तो क्या ज़िंदगी की बात करेंगे? पहले ने तर्क किया। अरे भाई, मुर्दा है तो मौत की बात नहीं तो क्या ज़िंदगी की बात करेंगे? पहला वाला मुर्दा तर्क करता है। तो कहानी के दूसरे भाग को हम शीघ्र ही अपलोड करेंगे, जुड़े रहिए।